हलो एन वेलकम बैक टो इग्जॉटिक म्यूजिंग्स, आज मैं आप सब के लिए एक स्नाक्स की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसका नाम है क्रिस्पी सेजवान वेजटेबल बॉल्स, यह बहुती स्पाइसी, मज़िदार और बहुती डिलीशियस स्नाक रेसिपी है, चलो ले और एक छोटा प्याज जो की बारी कटा हुआ है, और एक कप पालक के पत्ते जो की बारी कटे हुए हैं, और दो सी तीन चमच धनिया पत्ता, और उसी के साथ एक कप गिसा हुआ पनीर भी डाल देंगे, आदा चमच गिसा हुआ अद्रक, स्वाद अनुसार नमक, दो चमच सेजवान सॉस, और आदा कप चावल का आटा भी डाल देंगे, अब हम इन सब को मिक्स कर लेंगे, हमें एक बहुती स्मूथ और नौन स्टिकी मिक्स्टर त्यार करना हैं, और ध्यान रहे इसमें कोई भी लंप्स ना हो, अगर जादा स्पाइसी करना चाहते हो तो एक चमच लाल मिच्ची पाउडर भी डाल सकते हैं, अगर आपको ये सब सब्जी नहीं डालनी तो आप अपनी मन पसंद की सब्जी भी डाल सकते हैं, अब इसके बाद एक एक इक्विल साइज के हमें चोटे-चोटे बॉल्स बनाने हैं, ये इतनी कॉंटिटी के मिक्स्टर से हम 20-25 बॉल्स त्यार कर सकते हैं, आपको यहां पर एक चीज का ध्यान रखना है कि हमारा जो मिक्स्टर है ये बिल्कुल भी स्टिकी नहीं होना चाहिए, अगर आपका मिक्स्टर थोड़ा सा भी स्टिकी है तो आप 2-3 चमच चावल का आटा डाल सकते हैं, अब हमारी सब बॉल्स त्यार हो गई है फ्राइ करने के लिए अब हम एक कडाई में तेल डालेंगे, एक बारी जब तेल गरम हो जाए तो हम एक एक करके बॉल्स डाल देंगे और उन्हें डीफ्राइ करेंगे मीडियम आंच पर, हमें इन्हें हर तरफ से अच्छी तरह से फ्राइ करना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन कलर के ना हो जाएं, अब आप देखी रहे हैं रेसिपी कितनी ही सूपर इजी है और बहुत ही डिलिशियस, आसम और स्पाइसी रेसिपी है, आप इन बॉल्स को दानिया, पुदीना चटनी या टमेटो केचप के साथ भी सर्फ कर सकते हैं ये तो चाई के साथ बहुत ही बढ़िया लगते हैं आप जरू ट्राइ करके देखिए आपको सबको बहुत ही पसंद आएंगे दीखे कितने क्रिस्पी लग रहे हैं और खाने में भी बहुत मज़िदार हैं अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइम करना मत भूलिएगा थैंक यू सो मच फो वाचिंग बबाई, सी यू नेक्स ताइम